तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक घर को दिखाया जाता है जो कि जंगल के बीचों बीच होता है। और अब इसी घर में हम एक डॉक्टर को जाते हुए देख पाते हैं और यहाँ पर हम जान पाते हैं कि ये डॉक्टर डेडरी नाम की एक लड़की का इलाज करने के लिए आया था। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये डॉक्टर डेडरी को एक इंजेक्शन लगाने वाला होता है, लेकिन उससे पहले वो डेडरे की फ़ाइल को चेक करता है और वो डेडरे की फ़ाइल को देखते वक्त बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है। लेकिन तभी डॉक्टर नोटिस करता है कि कोई उसे देख रहा है और जब वो घर के बाहर देखने के लिए जाता है तब उसे कोई नहीं दिखता। अब इसके बाद डॉक्टर डेडा के पास जाकर कहता कि आखिर आपको क्या हुआ है, मुझे आप बताएँ। तो अब यहीं से ये कहानी कुछ साल पीछे चली जाती है, जहाँ पर हम डेडरे को फिर से देखते हैं और यहाँ पर डेडरे बहुत ही जवान और खूबसूरत दिख रही थी। यहाँ हम देखते हैं कि वो एक चर्च में है जो कि एक पादरी से बात कर रही है और यहाँ पर वो अपना कन्फेशन कर रही होती है और वहाँ पर वो बताते हैं कि मुझे लेजर दिख रहा है। लेजर असल में एक क्रिएचर होता है जो कि हमेशा किसी फीमेल विचेस के साथ रहता है और इसके साथ साथ ये किसी का भी रूप ले सकता है। तभी यहाँ पर डेडरे को लेने के लिए गरलोटा वहाँ पर आ जाती है। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि गरलोटा डेडरे की बुआ होती है और ऐसे ही वहाँ से वो दोनों अपने घर पर आ जाते हैं। यहाँ पर गरलोटा डेडरे को बोलती है कि तुम लेजर से बात मत किया करो, क्योंकि कार्लोटा डेजर को पसंद नहीं करती। अब इसके बाद हम देखते हैं कि डेडरे वहाँ से सीधा अपने कमरे में आ जाती है और वहाँ पर लेजर पहले से ही होता है। यहाँ पर लेजर डेडरे से कहता है कि तुम अपनी मॉम की तरह बहुत ही खूबसूरत हो और इसीलिए तुम्हें कोर्टलैंड की पार्टी के अंदर जाना चाहिए। अब लेजर के कहने के बाद डेडरे पार्टी के लिए तैयार हो जाती है। वहीं प्रेजेंट में हम एक रोहन नाम की लड़की को देखते हैं जो कि समंदर के अंदर एक बोट में होती है और बस वो अकेले उस बोट को समंदर में घुमा रही होती है। अब वो किनारे पर आने के बाद अपनी माँ एली से मिलती है और हम जान पाते हैं कि ये हमेशा से इसी बोट में रहती हैं और इसके साथ में ही हम जान पाते हैं कि रोहन एक डॉक्टर भी होती है। अब हम देखते हैं कि रोहन जब नीचे आती है तब उसे वहाँ पर उसकी मॉम एली मिलती हैं और यहाँ पर वो उसे बताती है कि मैंने यहाँ पर अपना स्कैन करवाया है और पता चला है कि मुझे कैंसर फिर से हो चुका है। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि रोहन अपने मॉम के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होती है। अब इसके बाद वो डॉक्टर केक के पास जाती है। तब यहाँ पर रोहन डॉक्टर केक से बोलते हैं कि जिन तीस पेशेंटों के कैंसर का इलाज होना है, मैं चाहती हूँ कि आप उसमें मेरी मॉम का नाम भी डाल दें। लेकिन डॉक्टर केक इस बात से मना कर देते हैं और यहाँ पर तब रोहन डॉक्टर केक से गुस्से में बात करने लगती है और इसी वजह से डॉक्टर केक के दिमाग की नस फट जाती है और इसके साथ वो वहीं पर मारा जाता है। अब यहाँ पर रोहन डॉक्टर केक को मरा हुआ सामने देखकर बहुत डर जाती है, जिसके बाद रोहन अब डॉक्टर की ये बात जाकर अपनी मॉम को बताती है, लेकिन उसकी मॉम एली इस बात को सीरियस नहीं लेती। अब हम ध्यान पाते हैं कि रोहन अपनी मॉम से अपने असली मॉम डैड के बारे में जानना चाहती है, लेकिन यहाँ पर एली रोहन को बताती है कि मैंने जहाँ से तुम्हें गोद लिया था वो लोग हमें इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं देकर गए थे। अब इसके बाद रोहन तो वहाँ से चली जाती है, लेकिन एली यहाँ पर किसी को फोन करती है। एली यहाँ पर जिस आदमी से बात करना चाहती है उसका नाम गिप्रेल है, लेकिन वहाँ पर एक औरत फोन उठाती है जो कि बताती है गिप्रेल यहाँ पर नहीं है और वो जब भी आएगा तो मैं आपका मैसेज उस तक पहुंचा दूंगी। तब यहाँ पर एली कहती है कि उसे ये बताना कि रोहन का दिमाग अब दूसरों को भी नुकसान पहुंचाने लगा है। अब इसके बाद सीन सीधा शिफ्ट होता है पास्ट में, जहां पर हम कोर्टलैंडियन पार्टी में कोर्टलैंड को देखते हैं और यहाँ पर वो एक बहुत ही भयंकर सांप के साथ खेल रहा होता है और तभी उसके पास तीन लड़के आते हैं, जिनमें से वो एक पैट्रिक नाम के लड़के को चुन लेता है।
लेकिन तभी यहाँ पर पार्टी में डेडरी भी आ जाती है और यहाँ पर वो बेहद खूबसूरत लग रही होती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि अब कोर्टलैंड भी डेडरी से आकर बात करने की कोशिश करता है। तभी उसके सामने पैट्रिक नाम का वो लड़का आ जाता है, जो कि डेडरी के साथ डांस करना चाहता है। अब हम देखते हैं कि डेडरी उसके साथ डांस करने के लिए राजी हो जाती है, जिसके बाद ये दोनों अब एक दूसरे के साथ डांस करना शुरू कर देते हैं। और अब हम यहीं पर देखते हैं कि लेजर भी वहीं से इन दोनों को देख रहा होता है। और अब इसके बाद पैट्रिक और डेडरे दोनों एक कमरे में चले जाते हैं, जहाँ पर अब ये दोनों एक साथ रात बिताते हैं। अब अगली सुबह जब डेडरे उठती है तब उसे पता चलता है कि पैट्रिक की मौत हो चुकी है और अब इस बात से डेडरे बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और तभी वहाँ पर डेडरे को लेने के लिए कैरलोटा भी आ जाती है, जिसके बाद अब यहीं पर कहानी प्रेजेंट में आ जाती है, जहाँ पर गिब्रेन को एलिका का मैसेज मिल जाता है और यहाँ पर वो डेडरे के घर के पास आया था और वहाँ उसके घर के सामने वो फैंस को हाथ लगाता है। अब फैंस को हाथ लगाते हुए उसे वहाँ पर लेजर दिखने लगता है। जिसके बाद वो फ़ौरन एली को फ़ोन करता है और उसे बताता है कि मुझे यहाँ पर लेजर फील हुआ है। तब उसे एली भी बताती है कि रोहन के दिमाग में बहुत सारे बदलाव हुए हैं। वो खुद ब खुद अनजाने में लोगों की जान ले रही है, इसलिए तुम्हें उसे संभालने की बहुत ज़रूरत है। अब इसके बाद यहीं पर हमें फिर से पास्ट को दिखाया जाता है और इधर हम देखते हैं कि डेडरे अब प्रेग्नेंट हो चुकी है। तब यहाँ पर फादर उससे पूछते हैं कि आखिर इस बच्चे का बाप कौन है। तब वहाँ पर वो बताती है कि उसका नाम पैट्रिक था और साथ ही में वो बताती है कि उसे शायद कार्लोटा ने मरवा दिया। तब यहाँ पर डेडरे बताती है कि कार्लोटा ने मेरी मॉम की भी जान ली थी, लेकिन यहाँ पर फादर को नहीं लगता कि कार्लोटा ऐसा कर सकती है। लेकिन डेडरे कहती है कि मुझे यहाँ से बाहर निकलना है। तब फादर बताते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसीलिए डेडरे ही फादर को रूम से अपने बाहर निकाल देती है। अब हम देखते हैं कि फादर के जाने के बाद डेडरे खुद बाहर आ जाती है और अब वो छत से कूदकर खुद की जान लेने की कोशिश करती है, लेकिन तभी नीचे उसे लेजर दिखाई देता है और वो डेडरे को नीचे बुलाने लगता है। तब यहाँ पर लेजर बताता है कि तुम्हारी कोख में एक बच्चा पल रहा है और जब उस बच्चे का जन्म होगा तब वो तुम्हें आजाद कर देगी। लेकिन डेडरे बताते हैं कि वो बच्चा भी मेरी तरह यहीं पर फंसा रहेगा। अब यहाँ पर लेजर अपने सारे रूप डेडरे को दिखाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि लेजर बहुत सारे रूप बदल सकता है। अब हम देखते हैं कि डेडरे कुछ टाइम बाद एक बच्ची को जन्म देती है, लेकिन कार्लोटा उस बच्चे को लेकर वहां से चली जाती है और यहाँ पर डेडरे उस बच्चे के लिए चिल्लाती रह जाती है। अब कार्लोटा उस बच्चे को एक एली नाम की औरत को दे देती है। एली जब कार्लोटा से इस बच्चे का नाम पूछती है तब कार्लोटा बताती है कि डेडरे इस बच्चे का नाम रोहन रखना चाहती है और साथ ही में कार्लोटा उसे समझाती है कि तुम इस बच्ची को लेकर जितना हो सके उतना दूर चली जाना और यहाँ पर कभी वापस मत आना। वहीं अब हम प्रेजेंट में रोहन को देखते हैं, जो कि अभी भी अपनी मॉम एली के पास होती है, लेकिन यहाँ पर एली अपनी आखिरी सांसें गिन रही होती है और रोहन अपनी मॉम के पास बैठकर रो रही होती है। और वहीं पास्ट में डेडरे ने अपनी बच्ची को खो दिया था, इसलिए डेडरे यहाँ पर बिल्कुल बेसुध हो चुकी थी। जिसके बाद अब कहानी वापस से प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर हमें पता चल जाता है कि डेडरे की आखिर ऐसी हालत किस वजह से हुई है। और यहाँ पर वो डॉक्टर डेडरे की पूरी कहानी सुन रहा होता है। इसके बाद अब वो डेडरे के गले से उसकी नेकलेस को उतार देता है, जिसके अंदर एक चाबी होती है और यह नेकलेस डेडरे की खाल में चुभने भी लगा था, जिसकी वजह से डेडरे के गले पर घाव बढ़ते जा रहे थे। इसके बाद अब डॉक्टर उस नेकलेस को उतार कर डेडरे के कपड़ों पर रख देता है। अब यहाँ पर ये डॉक्टर डेडरे को एक इंजेक्शन लगाने वाला था, लेकिन तभी वो डेडरे के कान में बोलने लगता है कि मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूँ। वहीं गिब्रन भी एली को फोन करता है, लेकिन तब तक एली की मौत हो चुकी थी, जिसकी वजह से उसका फोन नहीं उठ पाता। यहीं दूसरी तरफ हम समंदर के अंदर रोहन को देखते हैं, जो कि अकेले बोट पर सो रही होती है, लेकिन तभी उसे उसके बोट के अंदर कुछ फील होने लगता है, इसीलिए वो ऊपर आ जाती है और यहाँ पर उसे लेजर नजर आ जाता है और अपने सामने लेजर को देखकर वो डर जाती है।
और इसी को दिखाते हुए सीरीज़ का एपिसोड वन यहीं पर ख़त्म हो जाता है।